नमस्कार, Bolte tare आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं सोनाली ठाकुर। rashifal के जरिए आप अपने आने वाले भविष्य के बारे में जान सकते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि रविवार के दिन सूर्यदेव को कैसे अर्घ देना चाहिए? सूर्य ही एकमात्र ऐसे देव है जो नियमित रूप से भक्तों को साक्षात दर्शन देते हैं। व्यक्ति के जीवन में सूर्य का बहुत बड़ा योगदान होता है। कहा जाता है कि यदि कुंडली में सूर्य की स्थिति मजबूत हो तो व्यक्ति के जीवन में खूब कामयाबी और यश की प्राप्ति होती है। वहीं यदि कुंडली में सूर्य की स्थिति ठीक नहीं है तो जीवन में कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ऐसे में सूर्यदेव को प्रसन्न करने के लिए रोजाना सुबह सूर्य को जल देना चाहिए। लेकिन क्या आपको पता है कि सूर्यदेव को अर्घ कैसे देना चाहिए? सूर्यदेव को हमेशा तांबे के पात्र से ही जल अर्पित करना चाहिए। एक बात का ध्यान रखें कि सूर्य को जल प्रातः काल यानी सूर्योदय के समय ही चढ़ाए। सुबह के समय जल अर्पित करना फायदेमंद माना जाता है। सूर्य को जल देते समय अपना मुख पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए। जल में रोली या फिर लाल चंदन का प्रयोग करें। इसके अलावा लाल फूल भी सूर्य देव को अर्पित करना शुभ माना जाता है। रोजाना सूर्य को जल चढ़ाने से सूर्यदेव का प्रभाव शरीर में भी पड़ता है और इससे आप में ऊर्जा की वृद्धि होती है। साथ ही प्रतिदिन सूर्य को जल देने से आत्मा शुद्ध और बल की प्राप्ति होती है। समाज में मान सम्मान भी बढ़ता है। और अब चलिए rashifal की तरफ रुख करते हैं और शुरुआत मेष राशि से करते हैं। मेष राशि के लोगों के लिए छब्बीस फरवरी का दिन काफी शानदार रहने वाला है। अपने सोचे हुए सारे काम समय से पूरे होंगे। सही दिशा में किए गए प्रयासों और कार्यों में अनुकूल परिणाम मिलेंगे। व्यापार में वृद्धि होगी। कार्यक्षेत्र में भी आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सफल रहेंगे। और मेष के बाद बात करेंगे वृष राशि की। आपको धन के मामले में थोड़ा संभल कर रहने की जरूरत है। आपकी आमदनी से अधिक खर्च होंगे। मित्रों के सहयोग से अधूरे कार्य बनेंगे। भाई बहन आदि किसी पारिवारिक समस्या का समाधान आपके निर्णय के सम्मान और समर्थन करेंगे। और अब बात करेंगे मिथुन राशि की। करियर, व्यवसाय या कार्य क्षेत्र में कोई चुनौती आती है तो आप उसका डटकर सामना करने में सफलता का नया अध्याय लिख सकते हैं। आपको अपनी योजनाओं और लक्ष्यों के साथ पूरा लगन के साथ आगे बढ़ने की जरूरत है। आपको अपने काम का फल जरूर मिलेगा। और अब बात करेंगे कर्क राशि की। अपने सपनों को साकार करने के लिए बहुत ही शुभ दिन है। सही दिशा में प्रयास करेंगे तो सफलता अवश्य मिलेगी। किसी प्रभावशाली व्यक्ति से संपर्क होगा और लाभ के अवसर मिलेंगे। रोजगार की तलाश में भटक रहे लोगों को रोजगार के नए अवसर प्राप्त होंगे।
और अब बात करेंगे सिंह राशि की। समय और रिश्ते दोनों पर बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। आप अपने सोचे हुए सभी कार्य पूरा करना चाहते हैं तो उन्हें कल पर ना टालें। यदि किसी कारण से आपका अपने पार्टनर से मनमुटाव चल रहा है तो एक कदम पीछे हटकर उसे मनाने की कोशिश करें, नहीं तो रिश्तों में गहरी दरार आ सकती है। सिंह के बाद बात करेंगे कन्या राशि की। जल्द ही आपकी समस्याओं का समाधान होगा। किसी बात को लेकर मन परेशान हो सकता है। घर में किसी वरिष्ठ व्यक्ति की सलाह से जीवन में आई कोई बड़ी बाधा दूर होगी। कार्यक्षेत्र में वरिष्ठों का सहयोग मिलेगा। और अब बात करेंगे तुला राशि की और जानेंगे छब्बीस फरवरी का दिन तुला राशि वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है। करियर और बिजनेस में उम्मीद से ज्यादा सफलता मिल सकती है। जो लोग विदेश में नौकरी या व्यापार करते हैं उन्हें लाभ मिल सकता है। विवाहित जातकों को अपने लक्ष्य को पूरा करने के लिए ससुराल पक्ष के लोगों का पूरा साथ मिलेगा। व्यापारी वर्ग के लोगों को किसी लंबी दूरी की यात्राओं पर जाना पड़ सकता है। और अब बात करेंगे वृश्चिक राशि की। करियर और व्यापार के सिलसिले में लंबी या छोटी दूरी की यात्रा करनी पड़ सकती है। यात्रा सुखद और लाभदायक रहेगी। ग्रहों की स्थिति को देखते हुए कहा जा सकता है कि आपकी लगभग सभी मनोकामना पूर्ण होगी। परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी में लगे छात्रों को शुभ समाचार मिलेगा। और अब बात करेंगे धनु राशि की। आपको किसी यात्रा पर जाना पड़ सकता है, लेकिन अपने सामान का ख्याल रखने की जरूरत है। पैतृक संपत्ति को लेकर रिश्तेदारों से विवाद हो सकता है। कोई भी फैसला लेते समय अपनों की भावनाओं को नजरअंदाज ना करें। नौकरी की तलाश कर रहे लोगों का इंतजार कुछ बढ़ सकता है। और धनु के बाद बात करेंगे मकर राशि की। अपनी छोटी बहन या भाई से जुड़ी किसी बात को लेकर मन परेशान रह सकता है। इतना ही नहीं, फिलहाल आप पर अतिरिक्त जिम्मेदारियों का भी बोझ आ सकता है। भूमि भवन संबंधी विवाद के समाधान के लिए उचित समय की प्रतीक्षा करें और जल्दबाजी में कोई बड़ा निर्णय लेने से बचें। और अब बात करते हैं कुंभ राशि की। कार्यों में आने वाली बाधाओं या परिणामों में विचलित हुए बिना आपको अपने लक्ष्य की ओर बढ़ना होगा। किसी महिला मित्र के सहयोग से अटके हुए कार्यों में गति आएगी। दोस्तों या पार्टनर के साथ गलतफहमियां दूर होंगी। कार्यक्षेत्र में सीनियर्स और जूनियर्स दोनों का सहयोग मिलेगा। और अब बात करेंगे अंतिम राशि मीन की। अपने लक्ष्य की प्राप्ति पर पूरा फोकस रखना होगा। आपके कामकाज में कुछ बाधाएं आ सकती है। रोजगार की तलाश कर रहे लोगों को शुभ समाचार मिल सकता है। थोक व्यापारी के लिए अप्रत्याशित लाभ के योग बनेंगे। बोलते तारे में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।